रजनी को बश्पन से ही पेंटिंग का बहुत शौक था वो हमेशा से ही पेंटर बनना चाहती थी पर उसके मा और पिताजी ने उसको कभी भी इस जिसके लिए सपोर्ट नहीं किया और उसके शादी नीरव से हो गई नीरव रजनी को बहुत प्यार करता था पर रजनी हमेशा चुपचाप ही रहती वो इस शादी से खुश नहीं थी वो ये शादी नहीं करना चाहती थी उसे तो हमेशा से पेंटर जो बनना था अपने इस सपने को वो नहीं पूरा कर पाई इसलिए वो हमेशा उदास रहती थ रजनी बहुत ही बढ़िया फिल्म लगी है कल देखने चले नहीं जी कल मुझे बहुत काम है मैं नहीं जा पाऊंगी अच्छा तो कोई बात नहीं संडी को चलते हैं देखिए मुझे फिल्म देखना पसंद नहीं है आपको जाना है तो चले जाएए नीरो को मना करके रजनी वहां से चली जाती है और अपने बैग को खोल कर उसमें बंद पड़े ब्रश और कलर्स को देख कर रोने लगती है रजनी चलो ना कहीं बाहर खाने चलते हैं कुछ तुम्हारी पसंद का जी मुझे नहीं जाना मेरी तब्य ठीक नहीं है रजनी वहां से चली जाती है नीरो को समझ नहीं आता कि रजनी उससे इतना दूर क्यों रहती है वो जब भी उसके साथ वक्त बिताना चाहता है रजनी कोई ना कोई बहाना बना देती है एक दिन घर पर कोई नहीं था रजनी घर का सारा काम जल्दी से खत्म कर लेती है घर पर अकेले होने के कारण वो सोचती है कि वो आज पेंटिंग करेगी वो अपने कमरे में जाकर पेंट ब्रशेज और कलर्स निकाल कर जैसे ही कलर मिक्स कर रही होती है कि दर्वाजे पर बेल बच जाती है अब कौन आगया इस वर इतनी मुश्किल से तो मुझे पेंट करने का मौका मिला है रजनी दर्वाजा खुलती है तो उसकी सास अपनी सहलियों के साथ खड़ी होती है और सब घर के अंदर आ जाते हैं अरे बहू सबको शर्बत बना कर पिला दे बाहर तो बड़ी गर्मी है जी रजनी पेंट ना कर पाने से उदास हो जाती है उसे गुसा भी आ रहा होता है कि उसने इस शादी के लिए हाग क्यों कह दी वो रसुई में जा रही होती है कि उसकी सास उसे रूपती है बहू सबके खाने का भी इंतजाम कर ले न आज का लंच तो ये सब यहीं करेगी हाँ रजनी बिना कुछ कहे रसुई में चली जाती है सबके लिए खाना बनाती है सब खाना खाते हैं और रजनी घड़ी देखती है कि ये सब कब जाएंगे ताकि वो अपनी पेंटिंग कर सके जब शाम होती है तब सब चले जाते हैं अपने घर अरे बहू सब तेरे खाने की तो बहुत तारीफ कर रहे थे सबको बहुत अच्छा लगा खाना आपको मुझे सुबह बताना चाहिए था ना कि आपके सहली आ रही है पता भी है कितना वक्त लगा सारा खाना बनाने में अरे बहू तो ऐसे कैसे बात कर रही है मुझसे तो और कैसे बात करूँ मैं इस घर की कोई नोकरानी नहीं हूँ कि इतना काम करूँगी रजनी अपने कमरे में जाकर दर्वाजा बंद कर लेती है शाम को जब नीरव आता है तो उसकी मा उसे पूरी घटना के बारे में बताती है क्या रजनी ने आपसे इस तरबाद की मा हाँ और पता नहीं उससे क्या हो गया है शाम से बाहर भी नहीं आई है मैंने तो कई बार आवाज दी खाना भी नहीं खाया उसने तू ही बात करके देख ले बेटा नीरव अपने कमरे का दर्वाजा खट खटाता है रजनी दर्वाजा खोलो मैं हूँ रजनी दर्वाजा खोलती है और फिर वापस जाकर अपने बिस्तर पर लेट जाती है रजनी मा से बात करने का ये क्या तरीका है मैंने कोई गलत बात नहीं की है. अरे तुम क्यों ऐसे बर्ताओ कर रही हो सबके साथ? क्या तुमें शादी से खुश नहीं हो? रजनी कुछ नहीं बोलती. रे बताओ मुझे रजनी, क्या ये शादी तुम्हारी मर्जे के खिलाफ हुई है? हाँ मैं ये शादी कभी नहीं करना चाती थी तुमसे क्या मैं किसे से भी शादी नहीं करना चाती थी रजनी रोने लगती है चुप हो जाओ रजनी बताओ मुझे तुम क्यों नहीं करना चाती थी शादी रजनी बेड के नीचे से अपने पेंटिंग्स, कलर्स, ब्रश, पेपर्स निकालती है इतने में उसके सास भी कमरे में आ जाती है ये देख रहे हो, ये थे मेरे सपने मैं पेंटर बनना चाहती थी पर मापापा ने कभी सपोर्ट नहीं किया और मेरी शादी करवादी मेरे सारे सपने तूट गए हर वक्त बस गुसा आता रहता है मुझे जानती हूँ कि आप लोगों की इसमें कोई गलती नहीं है पर मैं क्या करूँ, मुझे समझ में नहीं आता रजनी फूट फूट कर रोने लगती है मुझे माफ कर दीजिये, आप दुनों के साथ मैं बहुत बुरा बरताओ कर रही हूँ अरे रजनी बेटा चुप हो जाओ तुम नीरो पानी लेकर आता है ये लोग पानी पियो और शान्त हो जाओ रजनी पानी पीती है और उसके साथ पेंटिंग्स देख रही होती है अरे नीरो हमें तो पता ही नहीं था कि हमारी बहु कलाकार है अरे कितनी अच्छी पेंटिंग्स बनाई है देखो तो ये वाली तो मैं अपने कमरे में ले जाओंगी आपको ये पेंटिंग अच्छी लगी अच्छी नहीं, बहुत अच्छी लगी और तुमने हमें बताया क्यों नहीं तुम जब चाहे पेंटिंग कर सकती हो रजनी हम तुम्हारे सपनों को पुरा करने में तुम्हारा पूरा साथ देंगे हाँ बेटा हम कला की कद्र करते हैं हम कलाकार तो नहीं पर मुझे गर्व है कि मेरी बहु एक कलाकार है रजनी नीरव और साज तीनों हस पढ़ते हैं